सबसे पहले बात धार्मिक उन्मात फेलाने की कोशिश करने के आरोपी एक मौलाना की करेंगे मुंबाई के मुस्लिम धन्गुरू मुफ्ती सल्मान अजहरी को गुज़ात पुलिस ट्रांजिट रिमान पर लेकर जूना गड़ गई है मुफ्ती अजहरी पर आरोप यह है कि 30 जन्वरी को गुज़ात के जूना गड़ की एक सभा में उन्होंने धार्मिक उन्मात फेलाने की कोशिश की आपति जनग नारे बाजी की और सद्भाव बेगारने की भी कोशिश की मुफ्ती अजहरी को अब गुज़ात पुलिस गरतार करने पहुची तो मुंबाई की सड़क पर खूब तमाशा हुआ मुंबाई के खाट को पर थाने में चार जन्वरी को कहमा कहमी मची हुई थी पुलिस लगातार लोगों से अपील किये जा रही थी पुलिस अपील करके ठक गई लेकिन मुफ्ती सल्मान अजहरी के समर्थक ठाने के बाहर मजमा लगाए खड़े थी पुलिस ने इस बार अजहरी से अपील कराए लेकिन भीड लगातार नारे बाजी कर रही थी रात करीब ग्यारा बजे इन समर्थकों ने बेस्ट की बस को रोप दी आरोप है कि कुछ समर्थकों ने बस में तोड़ फोड की कोशिश की जिसके बाद मुंबई पुलिस ने उग्र होती भीड को ख़देरने के लिए मुफ्ती के समर्थकों पर लाठी चार्च किया पुलिस की हलकी कारवाई के बाद मुफ्ती अजहरी को अदालत में पेश किया गया जहां से गुजरात ATS की टीम उसे जूनागर के लिए ले कर गई उन्हेंने अप्लिकेशन किया था कि इनका ट्रांसिट रिमांड दिया जाए जिसको हमें इंड़ को अपोस किया और हमने यह भी कहा कि लिगली डिटेन हुए थे हलाकि गुजरात में मुफ्ती सल्मान अजहरी को पकड़ने पहुंची गुजरात एटियस के मताबिक सल्मान अजहरी समेथ कुल तीन आरोपियों पर गुजरात के जूनागर में हुई सभा में भड़काओ बयान बाजी करने और धार्मिक उन्मात फैलाने वाली नारे बाजी कराने के आरोप में आई पी सी की धारा 153-2, 505-2 और 188 के दह्यत मामला धर्ज किया गया है दरसल 31 जन्वरी को मुफ्ती सल्मान अजहरी ने गुजरात के जूनागर में एक भड़काओ का विता पढ़ते हुए जो अब शब्द कहे उसे धार्मिक उन्मात फैलाने वाला भाशन माना गया इसके साथ ही मुफ्ती अजहरी ने पाकिस्तान में लगने वाले कटर पंती नारे की तरह ही यहां नारे बाजी करवाई इसी मामले में गुजरात पुलिस ने स्वता संग्यान लेते हुए मुकदमा दर्ज किया था और दो दिन के ट्रांजिट रिमांड पर लेकर उसे गुजरात पहुँच चुकी है जूनागर में भारगव जोशी और मुंबई से अजास खान के साथ आज तक भी उरो तो मुफ्ती सल्मान अजहरी को गुजरात पुलिस जूनागर लेकर आ गई है उनकी धमकी भरा भड़काओ भाशन को लेकर जो मुकदमा कायम किया गया है उसकी तफ्तीश आगे बढ़ाई जाएगी लेकिन मुफ्ती सल्मान अजहरी और उनके समर्दकों का दावा है कि उन्हें कुछ भी गलत नहीं कहा गुजरात के जूनागर में सिर्फ एक कविता पड़ी गई थी उसकविता पार्ट के बाद वहां मौजूद लोगों ने धार में इकडारे लगाए थे जिसमें किसी के खिलाफ कोई बात नहीं की गई थी लेकिन दूसरी और मुंबाई में जब गुजरात पुलिस मुफ्ती अजहरी को पकड़ने पहुची तो आरोप ये लगा कि मुफ्ती के सेक्रों समटकों ने सड़क बंद करके तोड़ फोड़ करने की कोशिश की इस पूरे प्रकरण में ए आयम आयम के नेता वारिस पटान भी मौके पर मौझूद थे उनका भी यही कहना है कि ना तो मुफ्ती ने कुछ गरत का और ना ही पुलस की कारवाई उचत है मैंने क्लारिफिकेशन भी दिया है कि मैंने किसी की आस्ता को टेस नहीं पहुचाई है मैंने सिर्व एक अशार पड़ाया और वहाँ पर जो वो मोका था फिलिस्तिन के उपर बयान कर रहे थे सुरक्षा की बीच उन्हें पेश किया जा रहा है देखिए रिपोर्ट जुनागड बढ़का उपाशन मामले में मुफ्ती सल्मान अजहरी को गुजरात पुलिस ने गिरफतार कर लिया और अब उसको जो है वो जुनागड ले जाया जा रहा है जुनागड के अंदर उसको कोट में पेश किया जाएगा और कोट में पेश करकर उसके रिमान लिये जाएंगे जिस तरह से यह मौलाना है जिनोंने बढ़का उबाशन लिया था उसको जो है गिरफतार किया गुजरात कुलिस ने गाट को पर से और अब उसको जो है वो जान्ज की जाएगी साथ ही जो टीसरी महतोपून बात है कि जो फंडिंग्त राल था उस मामले पर पूरी जार की जाएगे और इसलिए रिमान जो है गुजराट पुलिस में लाना के उपर घुजरात माशन ब्याशन दे चुका जया फिए तो क्या इसको इसके बिचे को घ यह पूरी जाज गुजराट पुलिस करेगी एंद वासे केमरा वंजेमिन व्यास के साथ बिज़ेश दोशी आज चक लेकिन मुंबाई से गिरफ्तारी हुई है मुद्दो का मैदान तर्कों पर घमा सा किसे किसके ठनी किसे दी किसे पढ़ता क्या सबसे बड़ा अखाडा दंदर देखे मेरे यानि चित्रा द्रपाथी के साथ रोज शाम पाच बजे सिर्फ आज तक पर ना पक्ष ना विपक्ष ना लेफ्ट ना राइट ना मिच ना मसाला खबरों का बोल बाला निडर, निर्भीक, सबसे सटी स्पेशल रिपोर्ट सिर्फ आज तक पाद